Hey everyone, welcome back to my channel June Flower. और आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है, बहुत अलग वीडियो है अब तक की सारी वीडियोस में, क्योंकि आज की वीडियो स्पेशल वीडियो है जिसमें मैं आपके जो सवाल हैं, जो भी क्वेरीज आपकी थी, जो आप मुझसे पूछना चाह रहे थे, लेकिन आ, मैंने रिप्लाई भी देने की कोशिश की, बट मुझे लगा कि मैं एक वीडियो बनाती हूँ जिसमें मैं आपकी सारी क्वेरीज, आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकूँ। So let's start this video. सबसे पहला सवाल जो लोग पूछते हैं उनका ये है कि कौन सा कलर यूज़ करें हम Fabric painting करने के लिए। मार्केट में बहुत सारे कलर्स अवेलेबल हैं, बहुत सारे ब्रांड में कलर्स अवेलेबल हैं। मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं करना चाहती, लेकिन जो मैं पर्सनली कलर यूज़ करती हूँ या जो आ, मुझे लगता है कि मुझे अच्छा लगा यूज़ करने में, मैं वो आपको बताना चाहूँगी। फेविक्रिल के Fabric Colours मैं यूज़ करती हूँ एंड उसका आपको रिस्पॉन्स अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा है, उसका रिव्यूज़ भी अच्छे हैं। तो अगर आपको कोई कलर यूज़ करना है तो यूज़ Fabric Colour, फेविक्रिल के Fabric Colours. जो सेकंड क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं वो है कि क्या Fabric Colour और Acrylic कलर सेम है, क्या हम Acrylic कलर कर सकते हैं, क्या हम Fabric Colour कर सकते हैं? तो इसमें क्या डिफरेंस है वो मैं आपको डिफरेंस बताती हूँ, और उसमें भी मैं कोशिश करूँगी आपके जो भी कंफ्यूजन है Fabric Colour और Acrylic कलर को लेके उसको मैं दूर कर सकूँ। Fabric colour is specially design for fabric, यानी Fabric Colour जो है वो सिर्फ और सिर्फ फैब्रिक पे ही कलर करने के लिए है। वहीं पे Acrylic कलर आप यूज़ करते हैं कपड़ों पे, मेटल पे, वुड पे, प्लास्टिक पे और बहुत सारी चीज़ों पे। आप Acrylic कलर भी यूज़ कर सकते हैं फैब्रिक पे, और आप उसके लिए भी आपको बहुत नहीं सोचना कि Fabric Colour यूज़ करें या Acrylic. येस, आप Acrylic कलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है वो एक बार और मैं बता देती हूँ। क्वालिटी में Fabric Colour जब आप यूज़ करते हैं फैब्रिक पे तो वो बहुत खड़ा हुआ या आपको ऐसे नहीं लगेगा कि जैसे एक लेयर आ गई है। वहीं पे अगर आप Acrylic कलर देखें तो वो थोड़ा सा आपको थिक फील होगा। इनफैक्ट Fabric Colour अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको कोई उसमें आ, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपने Fabric Colour यूज़ किया and you are good to go, आपका काम ख़त्म। लेकिन अगर आप Acrylic कलर यूज़ करते हैं तो Acrylic कलर की बॉटल पे पीछे इंस्ट्रक्शंस में लिखा हुआ है कि आपको 24 आवर्स के बाद आयन करना है, यानी कपड़े के ऊपर प्रेस करनी है।
प्रेस हम इसलिए करते हैं सो दैट जो कलर है वो सील हो जाए और जब आप उसको वॉश करें तो वो फेड नहीं हो या उतरे नहीं। सिर्फ ये एक छोटा सा डिफरेंस है और बाकी जो मैंने आपको बताया कि आपको लगेगा कि कुछ slightly thickness is there, but आप यूज़ कर सकते हैं। स्पेशली मैं आपको रिकमेंड करूँगी लेकिन कि जब भी आप अपना आ, किसी भी फैब्रिक पे कलर करना आपने स्टार्ट किया है तो you can start with acrylic colour, या आप छोटे छोटे क्लॉथ पे या हैंकी पे आप वहाँ से स्टार्ट करें, आप सीधे साड़ी पे पेंट करना शुरू नहीं करें। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा गया है वो है कि क्या ये कलर्स परमानेंट रहेंगे या वॉश करने के बाद कहीं उतर तो नहीं जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आप Fabric Colour यूज़ कर रहे हैं तो आपके कलर्स कहीं नहीं जाएंगे। मैं आ, थोड़ा सा प्रिकॉशनरी मेजर के लिए आ, जब भी मेरे मैं कोई साड़ी पेंट करती हूँ या किसी भी कपड़े पे पेंट करती हूँ तो मैं आयरन ज़रूर कर लेती हूँ ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद। वो इसलिए क्योंकि Acrylic colours के पीछे इंस्ट्रक्शंस दी हुई है तो शायद वो हैबिट में आ गया है। आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं। मैं इसलिए कर लेती हूँ कि एक हैबिट भी हो गई और थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज नहीं करेगा, एक सील ही करेगा। आप चाहें तो वो कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि अगर आप Acrylic Colour यूज़ कर रहे हैं तो प्रेस करना, आयरन करना नहीं भूलें, उसको नहीं भूलिएगा। क्या हम कलर यूज़ करने के लिए पानी या मीडियम किस चीज़ का हमें यूज़ करना है, यह क्वेश्चन भी बहुत लोगों ने मुझसे पूछा है। तो पहले होता था कि हम मीडियम यूज़ करते थे, लेकिन अब जो नए कलर्स आए हैं, चाहे वो Fabric Colours हैं चाहे Acrylic colours हैं, उन दोनों में ही मेंशन है कि आपको मीडियम यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। यानी आप सिर्फ उसमें पानी ऐड करेंगे एंड आपका जो कलर है वो तैयार है और आप उसको यूज़ कर सकते हैं। पानी कितना ऐड करना है वो आपको पता है, क्योंकि हर फैब्रिक को कलर करने के लिए जो कंसिस्टेंसी चाहिए, कंसिस्टेंसी मतलब किसी भी कलर की थिकनेस। कोई कलर है, जैसे अगर आप प्योर कॉटन ले रहे हैं तो उसमें आपको थोड़ा मोटा कलर ही चाहिए, तभी वो उस पर आएगा। लेकिन अगर आप कोई साड़ी कर रहे हैं तो उस पर बहुत मोटा कलर नहीं चाहिए, आप उस अपने कलर को डाइल्यूट कर सकते हैं, यानी मिक्स कर सकते हैं, उसको पतला कर सकते हैं और फिर अप्लाई कर सकते हैं। वो आप अपने आप आपको खुद ही करते करते आइडिया हो जाएगा कि मुझे कितना पानी ऐड करना है। मैं अगर आपको बताऊंगी कि इसमें दो बूंद डालना है या तीन बूंद डालना है, उससे काम नहीं होगा। इसीलिए जब आप स्टार्ट करें तो कोई भी फैब्रिक को, जैसे हमारी साड़ी है तो जनरली मैं किसी भी नए फैब्रिक पे अगर स्टार्ट करती हूँ तो जहाँ से साड़ी हम पहनना शुरू करते हैं वो नीचे।
जहाँ फॉल लगता है वहाँ से मैं स्टार्ट करती हूँ, सो that वो करते करते जब पल्ले की तरफ आए तो मेरे को पता चल जाए कि कंसिस्टेंसी और मेरा हाथ ऊपर के फ्लावर्स की तरफ और अच्छे से सेट हो जाए। तो आप ये स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जब मैंने शुरू किया था तो मैंने यही ट्रिक करी थी। तो I am sure ये ट्रिक आपको भी बहुत हेल्प करेगी। अगर हम साड़ी या फैब्रिक पे यूज़ कर रहे हैं तो क्या अलग-अलग फैब्रिक के लिए अलग-अलग टेक्निक यूज़ करने की ज़रूरत है या सेम टेक्निक ही है? टेक्निक सारे कपड़ों पे पेंट करने की सेम ही है, फ़र्क सिर्फ ये है एवरी फैब्रिक इज़ डिफरेंट, हर फैब्रिक अलग है, तो उसको करने का तरीका आपको खुद ही पता चल जाएगा। फ्लावर आप पेंट कर रहे हैं तो फ्लावर एक ही तरह से पेंट होता है, लेकिन क्लॉथ, कॉटन क्लॉथ पे पेंट कर रहे हैं कि शिफॉन पे कर रहे हैं या क्रेप पे कर रहे हैं या जॉर्जेट पे कर रहे हैं या ऑर्गेन्जा पे कर रहे हैं, हर फैब्रिक पे जब आप ब्रश चलाएंगे तो उसका इफ़ेक्ट अलग आएगा और वो आपको करने से ही पता चलेगा, मेरे बोलने से नहीं। तो जब भी आप करें, आप कहीं से भी स्टार्ट करें, आपके पास कॉटन का क्लॉथ है, कॉटन का क्लॉथ उठाइए, कोई हैंकी उठाइए और प्लीज़ स्टार्ट करिए पेंट। आप एक बार स्टार्ट करेंगे उससे अपने आप आपको कॉन्फिडेंस आएगा और आपको खुद ही पता चल जाएगा कि टेक्निक क्या है। टेक्निक कोई अलग नहीं है, एक ही तरह की है, लेकिन थोड़ा सा प्रिकॉशन सिर्फ इसमें है कि किसी फैब्रिक पे जैसे ही आप ब्रश लगाते हो तो वो एकदम फैल जाता है, ब्लीड हो जाता है कलर। वो बताता है कि आपने पानी ज़्यादा ऐड कर लिया है, पानी को कम ऐड करने की ज़रूरत है। तो वो आपको करते करते खुद ही अपना आइडिया हो जाएगा। लास्ट जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्या आ, जो हम कॉटन, क्रेप या अलग हमारे पास फैब्रिक्स हैं तो क्या इन पे हम आ, किस किस कपड़े पे कर सकते हैं और वो कौन कौन से फैब्रिक्स हैं जिन पे हम कर सकते हैं। आप सब फैब्रिक पे कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि आपको, आप किस फैब्रिक पे करने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं या किस में करने में आप इंजॉय करते हैं। जैसे मैं पर्सनली अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ, मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा आता है ऑर्गेन्जा पे पेंट करने में। जब आप ऑर्गेन्जा लेते हैं तो आपको I think because it's a sheer fabric, वो शीयर बोले तो पारदर्शी फैब्रिक होता है, तो बहुत पतला फैब्रिक है, तो जैसे ही आप उस पर अपना ब्रश चलाते हैं वो देख के ही बहुत अच्छी फीलिंग होती है। मैं आई ट्रूली एन्जॉय, मुझे बहुत मज़ा आता है ऑर्गेन्जा पे Fabric painting करने में। लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं जॉर्जेट पे, कॉटन पे या शिफॉन पे मैंने एंजॉय नहीं किया, मुझे उसमें भी उतना ही मज़ा आता है। बट पर्सनली अगर आप पूछें कि which one is my favourite तो that is organza. बहुत लोग बोलते हैं कि ऑर्गेन्जा फूला फूला रहता है, खड़ा खड़ा रहता है, तो इज़ इट ओके अगर हम उस पर बनाएं या Fabric Colour करें? आप क्या सजेस्ट करते हैं? तो मैं आप सभी को ये सजेस्ट करना चाहती हूँ कि organza fabric is a beautiful fabric. In fact अगर आप ऑर्गेन्जा पे पेंट करते हैं, साड़ी है या दुपट्टा, और उसको अगर आप यूज़ करते हैं तो it gives very royal feeling, बहुत ही एक रिच लुक लगता है, बहुत ही रिच फैब्रिक लगता है। मेरे हिसाब से you must try, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आ, आपको लगता है कि साड़ी बहुत एक लेंदी प्रोसेस हो जाएगा तो start with dupatta, but you must start. I hope मैंने इस वीडियो में आपकी जो भी क्वेश्चंस थे, जो भी क्वेरीज थी, जो भी सवाल थे, उनके मैंने जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश की है। मगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है और आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर से मेंशन करें। मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगी कि मैं आपके सारे सवालों के जवाब दूँ। और फिर भी कोई आपको लगता है कि कोई सवाल का जवाब मैं नहीं दे पाई या मैंने नहीं उठाया है तो उसको भी आप कमेंट में आ, मुझे लिख के मेंशन कर सकते हैं। मैं उसका आपको जवाब देने की पूरी कोशिश कर दूँगी, और नहीं तो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके सवालों के जवाब ज़रूर दूँगी। I hope मेरी ये वीडियो आपके लिए या आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगी, हेल्पफुल रही होगी। अगर ये हेल्पफुल रही तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना नहीं भूलें। Thanks for watching.